हेलो, पिछली वीडियो में हमने ट्रांजैक्शन टैब के बारे में जाना। इस वीडियो में हम एनिमेशन टैब के बारे में जानेंगे। तो एनिमेशन टैब में जानने से पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोई भी प्रेजेंटेशन ओपन करेंगे। जैसे यहाँ से क्लिक किया, यहाँ पे गए, ये यहाँ पे स्लाइडें आ जाएंगी। जैसे ये हमारे पास यहाँ पे दो स्लाइड है, दो स्लाइड है। इसके बाद क्या करना है, हमने यहाँ पे एनिमेशन लगाना है। जैसे एनिमेशन ये हमारा टाइटल है, ये सब टाइटल है, तो इसको हमने एनिमेशन लगाना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे animations tab पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे animation group जो है यहाँ पे बंद पड़ा हुआ है, तो इसको तभी एक्टिवेट किया जा सकता है जब हम किसी टेक्स्ट के ऊपर या किसी इमेज के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये एक्टिवेट हो जाता है। ये देखो, जैसे ये टाइटल है तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये जो एनिमेशन है यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। अब हमने कोई भी एनिमेशन यहाँ पे चाहिए, जैसे ये एनिमेशन हमें चाहिए तो ये एनिमेशन यहाँ पे अप्लाई हो गया। ये देखो शेप का एनिमेशन यहाँ पे आ गया। एनिमेशन आते ही यहाँ पे ये नंबर यहाँ पे आ जाएगा वन। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एनिमेशन लगा हुआ है। अगर ये एनिमेशन यहाँ से हटाना है तो हटाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे, ये एनिमेशन यहाँ से हट जाएगा। ये देखो ये एनिमेशन यहाँ से हट गया। अगर चाहिए तो हम फिर से क्लिक करेंगे, शेप पे क्लिक करेंगे, या और चाहिए तो ये एनिमेशन इसके लिए अप्लाई हो गया। जब हम इसका स्लाइड शो देखेंगे, ये देखो एनिमेशन यहाँ पे आ गया। ये एनिमेशन इसके लिए टाइटल के लिए यहाँ पे आ गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद ये हमारे पास नीचे सब टाइटल है, इसके लिए भी हमने एनिमेशन लगाना है। तो एनिमेशन लगाने के लिए हम क्या करेंगे, ये मोर बटन है, अगर और एनिमेशन चाहिए, ये देखो मोर बटन पे क्लिक करते ही हमारे पास ये सभी एनिमेशन आ जाएंगे। जैसे इंट्रेंस के यहाँ पे एनिमेशन है, इसके बाद एम्फेसिस के एनिमेशन यहाँ पे दिए गए हैं, इसके बाद एग्जिट के एनिमेशन है, इसके बाद मोशन पाथ के एनिमेशन है। तो जो भी हम यहाँ पे एनिमेशन लेंगे वो हमारे सब टाइटल में अप्लाई हो जाएगा। ये देखो, सपोज़ करो हमें यहाँ पे जूम वाला ये एनिमेशन चाहिए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये एनिमेशन इसमें अप्लाई हो जाएगा और यहाँ पे ये नंबरिंग आ जाएगी। ये देखो, तो इसका मतलब यहाँ पे भी एनिमेशन लगा हुआ है सब टाइटल के लिए। जब हम इसको स्लाइड शो करेंगे एफ फाइव की से, ये देखो ये जो है एनिमेशन टाइटल के लिए लगा हुआ है। अब ये देखो सब टाइटल के लिए ये एनिमेशन लगा हुआ है।
तो इस प्रकार हम इसको एनिमेशन लगा सकते हैं। अगर हमने ये टाइटल का एनिमेशन चेंज करना है तो हम ये एनिमेशन चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जैसे कौन सा एनिमेशन चाहिए, जैसे यहाँ पे रैंडम बार, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो इसमें आ जाएगा। तो ये एनिमेशन अगर हम चाहते हैं कि एनिमेशन चेंज करना है तो हम ये एनिमेशन चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद क्या है अगला, अगला है हमारे पास इफ़ेक्ट्स ऑप्शंस। इफ़ेक्ट्स अप्लाई करने के लिए जैसे यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल यहाँ पे क्लिक किया तो ये ये देखो हॉरिजॉन्टल इफेक्ट यहाँ पे आ जाएगा, ये देखो हॉरिजॉन्टल इफेक्ट। इसके बाद इसके लिए वर्टिकल चाहिए तो ये वर्टिकल आ जाएगा। अगर ये सब टाइटल है इसके लिए चाहिए इफेक्ट, यहाँ पे इफेक्ट इसके लिए भी आ जाएंगे, जैसे एज वन ऑब्जेक्ट तो ये देखो इसमें आ जाएगा, एज वन ऑब्जेक्ट में आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ऑल एट वंस, तो ये ऑल एट वंस इफेक्ट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो जो भी ये इफेक्ट यहाँ पे लेंगे बाई पैराग्राफ, तो ये देखो बाई पैराग्राफ यहाँ पे इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा। तो इसमें बहुत से इफेक्ट दिए गए हैं, जो भी इफ़ेक्ट्स हमें चाहिए वो इफ़ेक्ट हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आ गया है ऐड एनिमेशन। जैसे हमारे पास ये फर्स्ट ये टाइटल है, यहाँ पे एक एनिमेशन यहाँ पे दिया गया है। अगर हम एक और एनिमेशन यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे ऐड एनिमेशन यहाँ पे क्लिक करेंगे। ऐड एनिमेशन पे क्लिक करने के बाद अब कौन सा यहाँ पे एनिमेशन और चाहिए, जैसे हम यहाँ पे कोई भी ले लेते हैं, जैसे स्पिन का ले लेते हैं, तो ये देखो स्पिन का आ गया ये, तो ये एनिमेशन यहाँ पे ऐड हो गया। ऐड होने के बाद यहाँ पे ये नंबर आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एनिमेशन ऐड हो चुका है। तो ऐड एनिमेशन में जाके हम एनिमेशन को ऐड भी कर सकते हैं। अगर हमें कोई भी एनिमेशन और चाहिए तो हम फिर यहाँ पे जाएंगे और फिर यहाँ से कोई सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे एनिमेशन, वो एनिमेशन यहाँ पे आ जाएगा। तो इसके बाद एनिमेशन पैन, ये देखो एनिमेशन पैन पे क्या होगा, एनिमेशन पैन पे ये जो जो हमने एनिमेशन लिए हैं, जैसे ये ये देखो हमारी ये टाइटल बार है, टाइटल बार में ये हमने ये एक ये लिया हुआ है और एक ये नीचे ये लिया हुआ है, ये नंबर फर्स्ट, ये देखो नंबर फर्स्ट यहाँ पे एक एनिमेशन ये लगा हुआ है और ये एक एनिमेशन हमने ये नंबर सेवन ये एनिमेशन, ये टाइटल बार में एनिमेशन लगा हुआ है। इसके बाद ये सब टाइटल लिखा हुआ है, ये सब टाइटल, इसके लिए ये एनिमेशन लगा हुआ है। तो एनिमेशन पेन पे जाके हम ये चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सा एनिमेशन यहाँ पे लगा हुआ है। इसके बाद है ट्रिगर।
तो ट्रिगर के लिए हम ये दूसरी स्लाइड लेंगे। यहाँ पे दूसरी स्लाइड पे क्लिक किया। दूसरी स्लाइड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास ये पिक्चर्स आ जाएंगी। अब फर्स्ट पिक्चर के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे एनिमेशन लगाएंगे। फर्स्ट पिक्चर के लिए हमने यहाँ पे एनिमेशन लगाना है। जैसे ये ले लिया व्हील का, ये एनिमेशन यहाँ पे ले लिया। इसके बाद सेकंड पिक्चर के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे हमने कोई एनिमेशन और लगाना है। जैसे कोई भी एनिमेशन यहाँ पे ले लेते हैं, जैसे सपोज करो ये फ्लाई आउट, ये यहाँ पे ले लिया। लेने के बाद अब तीसरी के लिए हमने यहाँ पे एनिमेशन सेट करना है। तो इसके लिए हम कोई भी एनिमेशन यहाँ पे ले लेते हैं। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे ये स्पिल्ट, ये देखो ये यहाँ पे एनिमेशन हमने लिया। तो तीनों के लिए हमने अलग अलग एनिमेशन लिया। तो इसको देखना है कि कैसे फर्स्ट का एनिमेशन कौन सा है, सेकंड का कौन सा है, थर्ड का कौन सा है। तो यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे हम। ये देखो फर्स्ट के लिए ये, सेकंड के लिए, थर्ड के लिए ये। तो ये एनिमेशन यहाँ पे आगे है। एनिमेशन इन पिक्चरों में सेट करने के बाद हम यहाँ पे ट्रिगर पे जाएंगे। ट्रिगर का यूज़ हम तब करते हैं जैसे सपोज करो यहाँ पे ये लास्ट वाली पिक्चर, इसमें हमने एनिमेशन नहीं चलाना है, जो एनिमेशन चले ये दो पिक्चरों में चले, तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, ट्रिगर में जाएंगे। ट्रिगर में जाने के बाद यहाँ पे ये जो पिक्चर है, ये हमारा ये पिक्चर टेन, ये यहाँ पे क्लिक किया लास्ट वाली ये, तो यहाँ पे देखो ये जो सिंबल है इसका ये सिंबल आ जाएगा। जब हम यहाँ से प्रीव्यू देखेंगे तो प्रीव्यू में क्या होगा, ये दो पिक्चरें यहाँ पे आएंगी, बाकी ये तीसरी वाली यहाँ पे नहीं चलेगी। ये देखो यहाँ पे यहाँ पे क्लिक किया, ये फर्स्ट आ गई पिक्चर, ये सेकंड आ गई और थर्ड के लिए ये अप्लाई नहीं हुआ। तो इसलिए हम ये ट्रिगर यहाँ पे यूज़ करते हैं कि अगर कोई भी यहाँ पे बंद करना है, जैसे ये ये चाहिए हमें, अगर इसको ओपन करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रिगर में जाएंगे। ट्रिगर में जाने के बाद ऑन क्लिक ऑफ, यहाँ पे जो ये पिक्चर टेन, ये पिक्चर टेन जहाँ पे है, इसको क्या करना है, यहाँ पे ये चेक है, इसको अनचेक करना है। यहाँ पे इसको अनचेक किया, ये देखो यहाँ से ये सिंबल चला जाएगा। यहाँ पे जाने के बाद अब जब हम इसका प्रीव्यू चेक करेंगे तो ये तीनों आएंगे, जो तीनों एनिमेशन हमने लिए हुए हैं तीनों के लिए यहाँ पे अप्लाई होंगे। जैसे ये देखो, ये फर्स्ट के लिए लिया था, ये सेकंड, ये थर्ड, तो तीनों के यहाँ पे एनिमेशन यहाँ पे आ गए। अगर ये दूसरी का बंद करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद ट्रिगर पे जाएंगे, ऑन क्लिक ऑफ, यहाँ पे सेकंड, ये देखो सेकंड बीच वाला ये ये जो है हमने बंद करना है इसका एनिमेशन, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो सिंबल यहाँ पे ये आ जाएगा। ये आने के बाद हम जब इसका प्रीव्यू चेक करेंगे तो ये देखो प्रीव्यू में ये दूसरा नहीं आएगा और ये जो फर्स्ट वाली और ये जो लास्ट वाली है इसका ही एनिमेशन हमें दिखाई देगा। ये देखो यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक किया, प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद ये ये देखो फर्स्ट और लास्ट वाली का एनिमेशन यहाँ पे दिखाई दिया, बाकी दूसरी का एनिमेशन यहाँ पे दिखाई नहीं दिया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे ट्रिगर में ये सेट कर सकते हैं कि किसका यहाँ पे एनिमेशन आना चाहिए और किसका एनिमेशन नहीं आना चाहिए। अगर तीनों का आना चाहिए तो हम यहाँ पे फिर ट्रिगर में जाएंगे। ट्रिगर में जाने के बाद यहाँ पे ऑन क्लिक और इसको अनचेक कर देंगे। अनचेक करने के बाद ये देखो जब इसका स्लाइड शो देखेंगे तो तीनों का एनिमेशन यहाँ पे आएगा। ये देखो ये फर्स्ट का, ये सेकंड का, ये थर्ड का, ये देखो तीनों का यहाँ पे एनिमेशन यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे ट्रिगर का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पे एनिमेशन पेंटर। तो एनिमेशन पेंटर जैसे एम एस वर्ड में फॉर्मेट पेंटर होता है वैसे यहाँ पे एनिमेशन पेंटर है। तो जो एम एस वर्ड में फॉर्मेट पेंटर होता है, फॉर्मेट पेंटर का मतलब ये होता है कि जो फॉर्मेटिंग की होती है टेक्स्ट में वही फॉर्मेटिंग दूसरे टेक्स्ट में हम अप्लाई कर सकते हैं। वैसे ही यहाँ पे जैसे एनिमेशन पेंटर जो हमने यहाँ पे एनिमेशन लिया है, अगर हम ये चाहते हैं कि ये एनिमेशन जैसे फर्स्ट पिक्चर का एनिमेशन सेकंड में भी यही अप्लाई हो, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एनिमेशन पेंटर पे क्लिक करेंगे तो यही फॉर्मेटिंग फर्स्ट पिक्चर वाली यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो तीनों के लिए हमने अलग अलग यहाँ पे ये एनिमेशन लिया हुआ है। यहाँ पे ये देखो यहाँ पे प्रीव्यू चेक करो इसका, ये इसके लिए फर्स्ट के लिए ये एनिमेशन, सेकंड के लिए ये, थर्ड के लिए ये। अब हम चाहते हैं कि तीनों के लिए सेम यहाँ पे एनिमेशन अप्लाई हो जाए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एनिमेशन पेंटर के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ये ये जो फर्स्ट वाली है ये सभी में अप्लाई हो जाए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एनिमेशन पेंटर के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो सेकंड के लिए भी ये अप्लाई हो गई। अब थर्ड के लिए भी हमने यही चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे जाएंगे एनिमेशन पेंटर पे जाएंगे और यहाँ पे थर्ड पे पिक्चर पे क्लिक करेंगे। ये देखो थर्ड पिक्चर पे भी ये एनिमेशन अप्लाई हो गया। अब हम यहाँ पे प्रीव्यू देखेंगे, ये देखो फर्स्ट के लिए भी सेम एनिमेशन, सेकंड के लिए भी सेम एनिमेशन और थर्ड के लिए भी सेम एनिमेशन यहाँ पे अप्लाई हो गया। तो इस प्रकार यहाँ पे हम एनिमेशन पेंटर का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमारा अगला जो ग्रुप है वो timing group है, यहाँ पे हम टाइमिंग सेट कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले है स्टार्ट। स्टार्ट में ऑन क्लिक, ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे होता है। इसके बाद यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारे पास विद प्रीवियस, आफ्टर प्रीवियस ये दिए गए हैं। विद प्रीवियस इसका मतलब ये होता है जैसे हमने कोई यहाँ पे पिक्चर, यहाँ पे जैसे ये सेकंड वाली पिक्चर हमने ये यहाँ पे ली, यहाँ पे हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद विद प्रीवियस में क्या होगा, ये जो हमने सेलेक्ट की हुई है पिक्चर ये और इससे पिछली जो पिक्चर है, जब हम इसको स्लाइड शो करेंगे ये दोनों एक साथ आएंगी। तो इन दोनों का जो एनिमेशन है एक साथ चलेगा और इसके बाद जो है ये हमारी तीसरी पिक्चर आएगी। ये देखो यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया हुआ है विद प्रीवियस, ये लिया हुआ है, इसको यहाँ पे स्लाइड शो किया। स्लाइड शो करने के बाद ये देखो दोनों का ये जो फर्स्ट पिक्चर है और ये सेकंड पिक्चर है ये एक साथ यहाँ पे आ गई। इसके बाद हमने माउस का क्लिक किया है, ये हमारी अगली पिक्चर यहाँ पे आएगी। इसके बाद अगला है हमारे पास आफ्टर प्रीवियस। आफ्टर प्रीवियस का मतलब ये होता है कि ये जो पिक्चर है, जैसे ये सेकंड वाली पिक्चर है ये सिलेक्ट की हुई है, तो आफ्टर प्रीवियस यहाँ पे हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद ये पहले वाली पिक्चर आएगी और उसके बाद ये पिक्चर आएगी, तो इसको बोला जाता है आफ्टर प्रीवियस। ये देखो जब हम यहाँ पे स्लाइड शो करेंगे तो ये देखो पहली वाली पिक्चर आई, उसके बाद ये सेकंड वाली पिक्चर आएगी और फिर क्लिक करने पे, माउस का क्लिक करने पे ये थर्ड पिक्चर आएगी। तो इस प्रकार हम इन ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद है ड्यूरेशन। ड्यूरेशन का मतलब ये होता है कि ये जो हमने पिक्चर्स ली हुई हैं इसमें जो एनिमेशन लगाया हुआ है वो एनिमेशन कितने टाइम तक चले, तो हम यहाँ पे ड्यूरेशन सेट करेंगे। जैसे यहाँ पे फर्स्ट पिक्चर के लिए हमने एनिमेशन जो सेट किया हुआ है वो कितने सेकंड्स तक चले ये हम यहाँ पे सेट करेंगे। सपोज करो हम ये फर्स्ट ये जो हमारी पिक्चर है इसके लिए यहाँ पे ड्यूरेशन सेट करेंगे यहाँ पे फाइव सेकंड्स। तो ये जो पिक्चर है इसमें जो एनिमेशन चलेगा ये फाइव सेकंड्स तक चलेगा। अब सेकंड है, सेकंड स्लाइड के लिए हम ड्यूरेशन यहाँ पे भरेंगे फोर सेकंड्स, तो यहाँ पे हमने भरा फोर। इसके बाद थर्ड है, इसका ड्यूरेशन हम यहाँ पे भरेंगे थ्री सेकंड्स। इस प्रकार हमने इन तीनों पिक्चर्स में टाइम सेट कर दिया कि ये जो एनिमेशन है इन तीनों पिक्चरों में ये इतने सेकंड्स तक चले। जैसे फर्स्ट का हमने यहाँ पे रखा फाइव सेकंड्स, सेकंड का फोर सेकंड्स और ये थर्ड का हमने थ्री सेकंड्स यहाँ पे रखा।
अब जब हम यहाँ पे स्लाइड शो करेंगे, यहाँ पे देखो स्लाइड शो किया तो जो हमने टाइम सेट किया हुआ है ये देखो फाइव सेकंड तक ये चलेगा, ये फाइव सेकंड्स। अब दूसरा जो है फोर सेकंड्स तक चलेगा, ये फोर सेकंड तक चला। अब तीसरा जो है ये थ्री सेकंड्स तक चलेगा। ये देखो ये जो एनिमेशन था ये इसके लिए फाइव सेकंड्स तक चला, इसके लिए फोर सेकंड्स तक चला, इसके लिए थ्री सेकंड्स तक यहाँ पे एनिमेशन चला। डिले, डिले का मतलब ये होता है कि जैसे ये हमारे पास तीन पिक्चर्स हैं, ये तीन पिक्चर्स हैं, इसमें हम टाइम सेट कर सकते हैं कि ये जो जैसे फर्स्ट वाली पिक्चर है, ये फर्स्ट वाली पिक्चर कितने सेकंड्स के बाद आए, तो हम यहाँ पे टाइम सेट करेंगे कि इतने सेकंड्स के बाद ये पिक्चर यहाँ पे आए, तो हम यहाँ पे सेकंड्स सेट करेंगे। जैसे यहाँ पे हमने रखा फाइव सेकंड्स, तो ये जो पिक्चर है फर्स्ट वाली फाइव सेकंड्स के बाद आएगी। अब सेकंड पे क्लिक किया, यहाँ पे ये देखो सेकंड के लिए यहाँ पे कोई भी टाइम सेट नहीं है, जीरो सेकंड्स है। थर्ड के लिए भी यहाँ पे जीरो सेकंड्स है। तो अब हम देखेंगे इसका प्रीव्यू चेक करेंगे, तो प्रीव्यू चेक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो ये जो फर्स्ट वाली यहाँ पे पिक्चर है ये फाइव सेकंड्स के बाद आएगी। ये देखो ये फाइव सेकंड्स के बाद ये पिक्चर यहाँ पे आएगी। अब सेकंड वाले के लिए टाइम सेट नहीं है, ये देखो जल्दी आ गई है, ये थर्ड वाली भी जल्दी आ गई। तो इस प्रकार हम किसी भी पिक्चर के ऊपर टाइम सेट कर सकते हैं कि ये इतने सेकंड्स के बाद ये पिक्चर यहाँ पे शो हो, तो यहाँ पे हम टाइम सेट कर सकते हैं। इसके बाद है timing group में रिकॉर्डर एनिमेशन। रिकॉर्डर एनिमेशन में हमारे पास है मूव अर्लियर और मूव लेटर। तो इसका मतलब ये होता है, सपोज करो ये जो हमारे पास तीन पिक्चर्स हैं, ये जो पिक्चर्स हैं सबसे पहले ये आएगी, उसके बाद ये आती है, उसके बाद ये आती है। अब हम चाहते हैं कि जो पिक्चर हमें पहले चाहिए, सपोज करो हमें ये सेंटर वाली पिक्चर जो है ये हमें पहले चाहिए, ये पहले शो हो उसके बाद बाकी आए। तो हम क्या करेंगे, ये सेंटर वाली पिक्चर के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे मूव अर्लियर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम इसका स्लाइड शो देखेंगे। यहाँ पे जाएंगे, स्लाइड शो पे जाएंगे। ये देखो ये जो पिक्चर बीच वाली थी ये पहले आए, ये देखो बीच वाली हमने सेलेक्ट की थी, ये पिक्चर पहले हमें शो हो रही है। इसके बाद ये देखो ये और इसके बाद ये। तो इस प्रकार हम जो भी पहले पिक्चर लाना चाहते हैं तो इस प्रकार ये पिक्चर हम सेट कर सकते हैं।
अब क्या करेंगे, ये जो सेंटर वाली पिक्चर है इसको बाद में लाना चाहते हैं, तो बाद में लाने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास मूव लेटर है यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये जो पिक्चर है हमारी सेंटर वाली पिक्चर है ये इन दोनों पिक्चरों के बाद में आएगी। ये देखो यहाँ पे हमने क्लिक किया मूव लेटर, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इसका स्लाइड शो यहाँ पे देखा, ये देखो ये पहली वाली, ये लास्ट वाली और ये उसके बाद वाली, ये सेंटर वाली, ये सबसे लास्ट में आएगी। तो इस वीडियो में हमने एनिमेशन टैब के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।